नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel R D memorial में। तो आज हम पढ़ने वाले हैं अंग्रेजी के कॉमन एक हज़ार वर्ड्स जो आ, आज आज मतलब आपसे और हम में या किसी से भी कॉमन बोली जाने वाली, सामान्य बोली जाने वाली अंग्रेजी वर्ड्स और जो आपको अंग्रेजी पढ़ने में, English पढ़ने में बहुत ही सहायता करेंगी। तो हमने एक हज़ार वर्ड्स की ऐसी सीरीज रखी है और रोज़ बीस बीस वर्ड्स का हम वीडियो आपको देते रहेंगे। तो चलिए आज का शुरू करते हैं वीडियो, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे बीस क्वेश्चंस। तो जो है पहला है हमारा ए एस एस। एस का मतलब होता है जैसा, जैसा ए एस एस हम कॉमनली जैसा बोलते ही हैं, तो उसकी जगह हम अंग्रेज English में एस का प्रयोग कर सकते हैं। और आई के बारे में तो आपको कॉमनली पता ही होगा, आई आई का मतलब होता है मैं। और अभी अगला वर्ड जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है his, H I S, his. His का मतलब होता है उसके, उसके भी हम हिंदी में बहुत यूज़ करते हैं और हिज ये भी बहुत ही कॉमन वर्ड है। तो चलिए अगला वर्ड है दैट। दैट का मतलब होता है वह, नहीं कि की, यहाँ पर थोड़ा गलत दिया हुआ है। दैट का मतलब होता है वह, नहीं कि की। तो दैट का मतलब वह तो, और की वैसे तो अक्सर होता है दैट का मतलब वह ही होता है, पर कहीं कहीं दैट का मतलब की भी हो सकता है। तो चलिए अगला वर्ड है ही, एच ई ही। ही का मतलब वह, क्योंकि ही का मतलब वह ये भी आप जानते होंगे, क्योंकि अगर आपने कभी सेंटेंस किया है, हल किया होगा, वैसे किया ही होगा, तो ही तो ज़रूरी आता होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन में हम लोग चलते हैं। और अगला क्वेश्चन है हम लोग का, अगला है was, W A S, was. Was मतलब था, था जो है पास्ट टेंस के लिए प्रयोग किया जाता है। और अगला क्वेश्चन हम लोग का है F O R, for. For मतलब के लिए। सो फॉर, फॉर का मीनिंग जो है के लिए होता है। तो ये सब बहुत ही कॉमन मीनिंग है जो आप सबको आनी चाहिए और आएगी भी, ऐसे ही एक हज़ार वर्ड्स हम पढ़ेंगे। तो चलिए अगला वर्ड है ओ एन, ऑन। ऑन का मतलब पर होता है। पर जैसे किसी चीज़ के ऊपर हम खड़े हैं, जैसे हम छत पर हैं, आप छत पर हैं, ऐसे ही पर की जगह हम ऑन का प्रयोग करेंगे। और ए आर ई, आर का मतलब है, यह प्रेजेंट, प्रेजेंट टेंस है और आर का मतलब और बहुवचन में यह प्रयोग किया जाता है। तो हमारा अगला वर्ड है विथ। विथ का मतलब होता है साथ, W I T H, with. With का मतलब साथ। तो चलिए ये वर्ड तो आप सबको पता ही होगा। और हमारा अगला वर्ड है they, T H E Y. T H E Y means वे। यह बहुवचन है, बहुवचन क्रिया है और वैसे सेंटेंस में ये बहुत प्रयोग किया जाता है ये सब। और हमारा अगला वर्ड है बी। बी ई, बी का मतलब होता है हो। बी का मतलब हो। बी ई, ये ध्यान रखिएगा क्योंकि अभी बी डबल ई भी हो सकता है, ऐसे बी ई, बी मतलब हो। और एट, अभी हमने पढ़ा था ओ एन, ऑन का मतलब पर, और और एट का मतलब भी हम यहाँ पर पर ही पढ़ रहे हैं। से ए, एक वर्ड की मतलब वर्ड अलग हो सकते हैं पर मीनिंग एक हो सकती है। जैसे कि यहाँ पर एट और वहाँ पर ऑन था। तो चलिए अगला वर्ड अभी हम लोग पढ़ते हैं। अगला वर्ड है O N E. O N E मतलब ए वन, वन का मतलब एक। ये तो आपको कॉमनली पता ही होगा क्योंकि ये हम बचपन से ही पढ़ते हैं। तो चलिए हैव, हैव का मीनिंग है, है H A V E, have का मतलब है, है। ये भी प्रेजेंट टेंस ही है, परफेक्ट प्रेजेंट टेंस है ये। तो मतलब प्रेजेंट परफेक्ट में ये प्रयोग होता है। तो चलिए अगला वर्ड हमारा है T H I S, this. This का मतलब यह होता है, यहाँ पर इस भी दे दिया है। दिस का मतलब जो है हमारा यह होता है। ये तो आपने पढ़ा ही होगा क्योंकि ये भी बहुत प्रयोग आते हैं, कोई नहीं। और अगला वर्ड है हमारा from, F R O M, from. From मतलब से, फ्रॉम मतलब से। अभी हमने फॉर्म पढ़ा था अभी कुछ देर पहले, और फॉर्म वो दूसरा शब्द था और ये फ्रॉम दूसरा शब्द है। तो चलिए हमारा अगला वर्ड है by, B Y by. By का मतलब होता है द्वारा, और एक बी यू वाई होता है क्योंकि बी वाई और बी यू वाई बाई दोनों पढ़ने में सेम लगते हैं पर उनके मीनिंग्स अलग हैं। ऐसे कॉमनली मिस्टेक्स हमसे या किसी से भी होते रहते हैं। तो चलिए हमारा अगला वर्ड है hot, H O T, hot. Hot का मतलब होता है गरम। और तो आज का हमारा आखिरी आखिरी वर्ड है, आखिरी वर्ड है वर्ड ही। हमारा आखिरी वर्ड भी वर्ड है, W O R D, word. Word का मतलब होता है शब्द। और हमारा आज का बीस वर्ड्स का जो हमारा है वो आज हम यहीं पर बीस वर्ड्स पे मीनिंग ही रोकते हैं। और अगले वीडियो में ऐसे फिर बीस मीनिंग लाएंगे आप लोगों के लिए। और जिसको वीडियो पसंद आए तो भाई वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे R D Memorial चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.